बॉलिवुट की हर खबर के लिए प्रस कीजे बेल आइकन और जुड़े रहे वाटसप बॉलिवुट के साथ आईए देखते हैं बॉलिवुट के सब से कम समय तक चलने वाले अफैस शुश्मिता सैन और ललित मोदी कुछ महीने पहले ही शुश्मिता सैन ललित मोदी के साथ अपने अफैर को लेकर सुर्खियों में आई थी उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पर जीवा के साथ कुछ तस्वीरे पोस्ट की और उन्हें माई लव के रूप में टैग किया उन्होंने इसे अपने इंस्टाग्राम बायों में भी एच किया लेकिन एक पर फिर वे इसी इंस्टाग्राम बायों की वज़े से चर्चा में है उन्होंने अब इसमें से सुश्मिता सैन को हचा दिया है और अनुमान लगाया जा रहा है कि ये कपल अलग हो गया है अभी तक इस पर कोई कंफरमिशन नहीं आया है लेकिन अगर ये सच है तो इनका फैल काफी कम समय का था सारा अली खान और कार्तिकारियन सारा अली खान और कार्ती कार्यन का लफ शुरू होते ही खत्म हो गया कौफे वित करन पर उन्होंने बताया था कि वह उन्हें टेट करना चाहेंगी जल्द ही उन्हें लव आजकल के साथ अपनी पहली फिल्म मिली और प्यार ही प्यार था लेकिन बाद में वो अलग हो गए इशान खत्तर अनन्या पांडे इशान खत्तरों अनन्या पैंडे के बीच उनकी फिल्म खाली पीली के सेट पर प्यार हुआ जल्द ही खबरे आए कि वो एक कपल हैं अनन्या ने शाहिद कपूर के बद्दे बैश में भी शिर्कत की लेकिन अब दोनों ने एक दूसरे को अलविदा कह दिया कहा जाता है कि दिपिका बादुगून और रनवीर कपूर ने दू साल तक डेट किया 2007 में बचनाय हसीनों के दारान उन्हें प्यार हो गया और 2008 तक रनवीर ने कटिना कैफ के साथ अजब प्रेम की गजब कहानी पर काम शुरू किया और दिपिका के साथ रिष्टा खत्म कर दिया अनुष्का शर्मा और रनवीर सिंग बैंड बाजबारात के दिनों से एक दूसरे के प्यार में थे लेकिन उनका आफएर दो साल से जादा नहीं चला और उन्हों ने उस रिष्टे को अलविदा कह दिया शाहित कपूर और प्रियंका चोपडा ये करन जोहर थे जिनोंने क्लियर किया कि शाहित कपूर और प्रियंका चोपडा ने दो साल तक एक दूसरे को डेट किया था हाला कि एक्ट्रेस ने ना तो इससे इंकार किया और ना ही इसे एकसेप्ट किया उन्होंने फिल्म कमीने म साथ काम किया था. सारा तेंडूलकर और शुबमन गिल अफवाई ऊड़ी थी कि सचिन तेंडूलकर की बेटी सारा सुबमन गिल को देट कर रही है ये भी कहा गया कि वो गोवा में भी साथ थे लिकिन जैलती सारा अली खान के साथ के किटर की तस्वेरे वाइरल हो गई और सारा के साथ उनकी ब्रेक अप की अफ़वाओं ने जोड पकड़ लिया आपको हमारा यी वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और बाकी खबरों के लिए बने रहें वाट्स अप वालिवुड के साथ